हेलो दोस्तों, सो आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब channel में the Chemists Club. सो आज हम बात करने वाले हैं एक एक रिएक्शन की carboxylic acid के, जिसका नाम है hell volhard zlinsky reaction और ये एक नेम रिएक्शन भी है। तो आइए डिस्कस करते हैं इस रिएक्शन में क्या होता है और कैसे carboxylic acid रिएक्ट करता है अलग-अलग कंपाउंड्स या alpha halo carboxylic acid बनाने में। तो देखिए ये जो रिएक्शन है ये बेसिकली क्या करती है, ये हमें देती है alpha halogenation of aliphatic acids. जो एलिफैटिक carboxylic acids हैं उनकी अल्फ़ा पोजीशन पे ये हेलोजन ग्रुप को इंड्यूस करता है। जो carboxylic acid होते हैं they undergo this halogenation with chlorine या ब्रोमीन। ब्रोमीन और क्लोरीन के साथ के, के प्रेजेंस में ये, ये रिएक्शन देते हैं। और हम थोड़ा सा small amount of red phosphorus लेते हैं। रेड phosphorus क्या करता है, इस रिएक्शन को थोड़ा आगे बूस्ट करने में मदद करता है और ब्रोमीन और क्लोरीन के साथ ये एक ट्राइब्रोमाइड, phosphorus ट्राइब्रोमाइड या phosphorus ट्राइक्लोराइड नाम का एक रिएजेंट बन जाता है। फिर वो आगे और अच्छी हमारे को रिएक्शन देने में मदद करता है। तो इसकी जो जनरल स्कीम है, जनरल रिएक्शन है, वो ये है जिसमें आर सी एच एच जो अल्फ़ा पोजीशन है, ये हमारे एसिड के जो अल्फ़ा पोजीशन है, अल्फ़ा कार्बन है, इस पे बेसिकली क्या है, दोनों हाइड्रोजन है। जब मैंने इसको एक्स टू, एक्स टू मेरा यहाँ पे हेलोजन बता रहा है, ये मेरा हेलोजन है। और red phosphorus, red phosphorus basically मैंने क्यों लिया है, क्योंकि ये इसको एक्टिवेट करेगा, मेरे हेलोजन को एक्टिवेट करेगा। फिर उसके बाद क्या करेगा, ये इसको पी बी आर थ्री या फिर मैं जनरल लिख दूँ तो P X three phosphorus tri halide करके एक रिएजेंट तैयार करेगा, जो फिर इसको फर्दर क्या करेगा, यहाँ पे अल्फ़ा पोजीशन पे एक हैलोजन ग्रुप को इंड्यूस करवा देगा। तो एक्स यहाँ पे क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है। हम लोग फ्लोरीन नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि फ्लोरीन आप जानते हैं वो बहुत ही वॉयलेंट एक रिएक्शन दे देता है और मतलब उसके साथ रिएक्शन हैंडल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कई बार फायर लग जाती है, बहुत मतलब बर्निंग वाली सिचुएशन आ जाती है फ्लोरीन से। तो इस वजह से हम उसको लैब में अवॉइड करते हैं। उसकी रिएक्शंस बहुत पर्टिकुलर एक सेटअप के साथ तैयार की जाती है, उसको ऐसे ही हम नहीं यूज़ कर सकते हैं। जो ब्रोमिनेशन होता है एसिटिक एसिड का is a good example of this. Bromination of acetic acid जो है वो एक इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। तो आइए देखते हैं उसका मैकेनिज्म क्या है। ये आपका एसिटिक एसिड है, है। जब इसको मैंने एच वी जेड रिएजेंट के साथ ट्रीट करा तो मुझे अल्फ़ा पोजीशन पर एक बी आर मिला।
फिर से मैंने ट्रीट किया तो एक और बी आर मिला। मतलब जितने भी आपके अल्फ़ा पोजीशन पे हाइड्रोजन है वो सब किससे रिप्लेस हो जाएंगे, आपके ब्रोमीन से। तो ये आपको देखिए क्या मिल गया, ट्राई ब्रोमो एसिटिक एसिड आपको प्रोवाइड हो गया, ठीक है। तो ये देखिए बहुत अच्छी रिएक्शन है। जनरली अल्फ़ा पोजीशन पर जो हमारे को हैलोजन का इंड्यूस करना ये काफ़ी डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है, but hell H V Z G ने ये रिएक्शन को कितना आसानी से क्रिएट कर दिया है। तो इसके मैकेनिज़्म की हम बात करते हैं, मैकेनिज़्म इसका कैसे हम बनाएंगे। सबसे पहला जो स्टेप होता है इसका मैकेनिज़्म का, उसमें क्या होता है कि जो हमारा phosphorus होता है वो ब्रोमीन को एक्टिवेट करता है और phosphorus ट्राइब्रोमाइड बनाता है इसके फर्स्ट स्टेप में। फिर उसके बाद क्या होता है कि वो carboxylic acid को phosphorus जो ट्राइब्रोमाइड हमारा बनता है वो इस carboxylic acid के साथ रिएक्ट करता है और एक असाइल हैलाइड का फॉर्मेशन होता है, और असाइल हैलाइड एक हमारा carboxylic acid का डेरिवेटिव भी है। ये हमारा साइड प्रोडक्ट होता है फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है। तो जो हमारा फिर उसके बाद हम इसका मैं अभी आपको मैकेनिज्म बताऊंगी। सबसे पहले हम ये जो मेन मैकेनिज्म है इसको कंप्लीट कर लेते हैं। फिर जो स्टेप टू में हमारा क्या होता है कि जो असाइल ब्रोमाइड होता है वो मेरा टॉटोमराइज होता है। जैसे ये देखिए, ये मेरा असाइल ब्रोमाइड है, मैंने इसको क्या किया, टॉटोमराइज किया। टॉटोमराइज करना देख लीजिए क्या होता है, इसमें ये जो चीज़ है ये मेरी इधर माइग्रेट करती है, ठीक है, और ये मेरा O माइनस बनता है, और O माइनस जब ये बनेगा तो ये क्या करेगा, इसको अपनी तरफ खींच लेगा, क्योंकि जब इस बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो रहे हैं तो इस पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज क्रिएट होगा, और जब इधर बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन है ओ पर जा रहा है तो इस पर नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा। तो इससे क्या होगा कि इसमें इनोलाइजेशन होती है। इनॉल, देखिए इनॉल, इनॉल मतलब क्या होता है, ईन मतलब एल्कीन, ऑल मतलब एल्कोहल, तो वही चीज़ यहाँ पर बन रही है, इन ऑल, इन ऑल, ठीक है। तो इसे हम टॉटोमराइजेशन कहते हैं, और ये क्या होता है, ये बेसिकली आपका इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। फिर उसके बाद, इसके बाद क्या होता है कि जो हमारी इनॉल फॉर्म है, ये मेरी इनॉल फॉर्म है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इनॉल फॉर्म जो है वो मेरी ब्रोमीन के साथ रिएक्ट करती है। देखिए जो इनॉल फॉर्म होती है ये मेरी बहुत इलेक्ट्रॉन रिच होती है, ठीक है। इनॉल फॉर्म मेरी इलेक्ट्रॉन रिच होती है। तो क्या होता है, जब ये वापस टॉटोमराइज होता है बैक, तो ये बॉन्ड जो है ओ एच का बॉन्ड है ये वापस आ रहा है। फिर उसके बाद ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो रहा है, तो मेरे कार्बन पे क्या हो रहा है, डेल्टा नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो रहा है। तो ये डेल्टा नेगेटिव चार्ज से क्या करेगा, ये इस ब्रोमीन पे अटैक करेगा। जब ब्रोमीन पे अटैक करेगा तो क्या होगा, इस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी। जब इस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो क्या होगा, ये जो ब्रोमीन जो है ये अपने इलेक्ट्रॉन को यहाँ से खींचने की कोशिश करेगा, है ना। तो बेसिकली क्या हो रहा है, इस इनॉल ने बी आर टू पे, बी आर बी आर पर क्या किया है, एक न्यूक्लियोफिलिक अटैक किया है, ठीक है। जब ये बॉन्ड मेरा इस पर आया, ये इलेक्ट्रॉन मेरे इस पर इकट्ठे हुए, तो इस पर नेगेटिव चार्ज बन गया। नेगेटिव हमेशा पॉजिटिव पे अटैक करेगा, तो ये नेगेटिव है तो इस ब्रोमीन को पॉजिटिव होना पड़ेगा। तो जब इसने इस पर अटैक किया तो क्या होगा, ये जो ब्रोमीन है ये यहाँ के शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लेके निकल जाएगा। उससे क्या होगा, देखिए बेसिकली यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, ये दो इलेक्ट्रॉन पड़े हुए हैं, एक इसका है और एक इसका है। तो इस ब्रोमीन ने क्या किया, इन दोनों इलेक्ट्रॉन को अपना मान के ये लेके भाग गया, है ना। ये तो इसने बोला कि भाई मैं अपना भी ले जाऊंगा, जाते जाते मैं तेरा भी लेके जाऊंगा, क्योंकि तूने तो मस्त अपना कंपाउंड बना लिया है और मैं यहाँ पे ऐसे ही फिर रहा हूँ। तो फिर वही चीज़ यहाँ पर हुई। तो इसने क्या किया, गुस्से में आके ये दोनों इलेक्ट्रॉन को लेके भाग गया। अब देखिए जब ये दोनों लेके चला गया तो ये क्या हो जाएगा, ये तो चला गया इसके ऊपर, मतलब ये समझ लीजिए इस, इसने अपना एक चीज़ अब किसी को दान दे दी। तो जब हम किसी को दान देते हैं तो भगवान हमारे को क्या करते हैं, एक पॉजिटिव देते हैं, एक मतलब पॉजिटिव हमें कुछ अपना आशीर्वाद देते हैं। तो वही यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आया। अब यहाँ पर नेगेटिव है, यहाँ पर पॉजिटिव है, तो देखिए अब आराम से अट्रैक्शन होगी, तो ये इससे अटैक कर देगा, ये अपना महाशय जी इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाएंगे। तो क्या होगा, तो क्या होगा देखिए R C H R C H, इसके साथ एक बी आर आ जाएगा, ये वाला बी आर आ गया, फिर C double bond O B R, ये हमारा एक बन गया। अब उसके बाद हमारा जो काम होता है, यहाँ पर बी आर माइनस रह जाएगा। अब उसके बाद हमारा काम होता है वर्कअप का। जैसे मैंने आपको प्रिपरेशन में बताया था कि जो हम एसिड डेरिवेटिव्स होते हैं उनकी अगर मैं hydrolysis कर दूं तो मुझे मेरा carboxylic acid मिल जाएगा। तो ये मेरा क्या है, ये मेरा असाइल हैलाइड है, ठीक है, असाइल हैलाइड है जो एक carboxylic acid का डेरिवेटिव है। अगर आपको नहीं पता है तो आप प्लीज़ मेरे वो प्रिपरेशंस वाली वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो बहुत काम आने वाली है। और बैचलर्स के लिए तो स्पेशली मैंने खास ये नोट्स बनाए हैं, क्योंकि बीएससी वाले में अगर आप लोग इतने अच्छे से सारा आप आंसर लिख देंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे, कोई डाउट ही नहीं है। तो देखिए फिर हमने सिंपल इसकी hydrolysis कर दी और हमें अपना अल्फ़ा हैलोजिनेटेड प्रोडक्ट मिल गया। तो इसके लिए मैं आपको एक नोट बताना चाहती हूँ कि जो ऑल्दो द alpha halogenation, जो alpha halogenation होता है या तो अल्फ़ा ब्रोमिनेशन, अल्फ़ा क्लोरिनेशन, कुछ भी आप बोलिए, कुछ कार्बोनाइल कंपाउंड्स का जैसे एल्डिहाइड्स और कीटोन्स, ये हम अकम्प्लिश कर सकते हैं with B R two under acidic condition. B R two under acidic condition हमने क्यों बोला है, क्योंकि ये इनोलाइजेशन कराएगा, ठीक है। एसिडिक कंडीशन में जनरली हमारा क्या बनते हैं, इनॉल्स बनते हैं, तो ये हेल्प करता है इनोलाइजेशन कराने में। और कई बार बेसिक कंडीशन में भी हमारा इनॉल बनता है। इनॉल के बारे में अब मैं आपको ज़रूर सब्सिक्वेंट वीडियोज़ में ज़रूर बताऊंगी डिटेल में, लेकिन पहले मैं अभी ये चैप्टर को पूरा फिनिश कराना चाहती हूँ। तो देखिए कंडीशंस।
Acidic conditions और this reaction will generally not occur with acids and ester. ये जो इनोलाइजेशन वाली जो रिएक्शन है या फिर ये जो हमारी जिस पर्टिकुलर alpha halogenation की मैं बात कर रही हूँ, ये कुछ एसिड के डेरिवेटिव्स के साथ नहीं होती। जैसे एसिड्स हो गया, एस्टर हो गया, अमाइड्स हो गया, इनके साथ ये रिएक्शन जनरली पॉसिबल नहीं होती क्योंकि इनमें इनोलाइजेशन ही नहीं हो सकता। तो इनोलाइजेशन जब तक नहीं होगा तो कैसे वो हमारे बी आर टू पर अपना न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन करेगा? ठीक है, तो इनोलाइजेशन होना कितना इम्पॉर्टेंट है इस स्टेप के लिए, आप देख सकते हैं। तो जब मेरे एसिड एस्टर अमाइड, ये याद रखिएगा, जब मेरे एसिड एस्टर अमाइड में इनोलाइजेशन ही नहीं हो रहा तो आगे मेरी रिएक्शन हो ही नहीं सकती, alpha halogenation हो ही नहीं सकता। तो इसीलिए एल्डिहाइड्स और कीटोन्स ही इनोलाइज करते हैं और इनोलाइज करते हैं and they allow the reaction to occur. तो ये आप पढ़ लीजिएगा, ये हमारी पूरी बात हमने करी किसकी, एच वी जेड रिएक्शन के बारे में। तो ये पूरा हमारा था। अब मैं आपको मैकेनिज़्म बताना चाहती हूँ, जो मेरा स्टेप वन का मैकेनिज़्म था वो बेसिकली क्या था कि ये मेरा एसिड है, ये मेरा phosphorus ट्राइब्रोमाइड है। फिर उसके बाद क्या किया, इसके जो मेरे इलेक्ट्रॉन्स हैं इसने बेसिकली देखिए ये मेरा ऑक्सीजन है यहाँ पर, हमें पता है कि carboxylic acid में एक रेजोनेंस होती है, तो इसने क्या किया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स माइग्रेट हुए, यहाँ से ये बॉन्ड इधर ऑक्सीजन पे माइग्रेट होके और इसने phosphorus पर अटैक किया। phosphorus पर क्यों, phosphorus पे अब कैसा अटैक होगा, न्यूक्लियोफिलिक अटैक। न्यूक्लियोफिलिक अटैक क्यों हुआ, क्योंकि बोरोन ने फिर वही गंदी बात करी यहाँ पर, इसने अपना इलेक्ट्रॉन तो लिया ही, phosphorus का भी लेके भाग गया, तो इस वजह से इस पे phosphorus पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आया। अब इसने ऑक्सीजन ने क्या किया, ये बहुत अच्छा बंदा था तो इसने क्या किया, अपने इलेक्ट्रॉन्स को इधर शिफ्ट करे, फिर ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन किस पे गए, ऑक्सीजन पे, फिर ऑक्सीजन पे डेल्टा नेगेटिव चार्ज आया। देखिए दो चार्जेस हमारे क्रिएट हो गए ऑपोजिट, तो आराम से रिएक्शन होगी। वही चीज़ यहाँ पर हुई, तो यहाँ पर देखिए क्या बन गया, R double bond O H, R double bond O H, O ने तीन बॉन्ड बनाए हैं तो पॉजिटिव चार्ज आ गया। ऑक्सीजन, ये वाला ऑक्सीजन और P B R two, B R two इसलिए क्योंकि एक बी आर तो निकल गया, अपना भी इलेक्ट्रॉन ले गया, phosphorus का भी ले गया। फिर उसके बाद देखिए क्या हुआ कि ये जो मेरा पी बी आर टू है ना, ये मेरा इस ऑक्सीजन के साथ बाउंड करके निकल जाता है, इससे पूरा बाहर ही हो जाता है, ठीक है। और बी आर माइनस जो है वो इस पर फिर से अटैक करता है, और बी आर माइनस इस बार कैसा अटैक कर रहा है, न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर रहा है, क्योंकि इस बार बी आर माइनस क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच है, और ये जो मेरा कार्बन है इस पर डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब ये बताती हूँ डेल्टा पॉजिटिव कैसे आएगा, क्योंकि कार्बन के जो बगल में ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आप देख पा रहे हैं, पॉजिटिव चार्ज देख पा रहे हैं। तो पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, अपने पास इस कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा, क्योंकि देखिए ऑक्सीजन वैसे ही बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, आपको याद होगा फ़ोन मैंने आपको बताया था, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का। तो फ़ोन देखिए, ऑक्सीजन वैसे ही बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसकी अराउंड थ्री पॉइंट फ्लोरीन की तो फोर पॉइंट ज़ीरो होती है, ऑक्सीजन की भी शायद ऐसी ही होती है थ्री पॉइंट समथिंग के अराउंड। तो ऑक्सीजन बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है जब अपनी न्यूट्रल फॉर्म में है। अब यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज हो, हो गया है तो और भी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाएगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है कि बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को, ये जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स पड़े हुए हैं इनको अपनी तरफ खींचना। तो ऑक्सीजन इतनी ज़्यादा तरीके से खींचेगा, अपने पास अपने तो खींचेगा ही, कार्बन के भी खींचेगा। जब वो कार्बन के अपने पास इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो कार्बन पे क्या आ जाएगा, एक डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो पॉजिटिव है नेगेटिव है, आराम से रिएक्शन होगी। इसने इस पर रिएक्ट करा, उतने में ये महाशय जी अपना पूरा ऑक्सीजन लेके फैमिली बना के बाहर निकल लिए। तो देखिए क्या बना है, R C O H positive, R C O H positive, और बी आर ने यहाँ पर आके अटैक किया, बी आर ने आके जुड़ा, तो ये हमारा एक बन गया असाइल हैलाइड। और बगल में क्या निकल गया, phosphorus oxygen B R two, phosphorus oxygen B R two, ठीक है। तो ये हमारी पूरी रिएक्शन थी। फिर उसके बाद क्या होगा, ऑक्सीजन अपनी वैलेंसी सेटिस्फाइज करने के लिए एच प्लस को छोड़ देगा। एच प्लस छोड़ने के बाद ये न्यूट्रल हो जाएगा और यहाँ पर हमारे को O H O P B R two का ईजाद हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये हमारी रिएक्शन थी। और मैं आपको एक चीज़ और याद रखने के लिए बताना चाहती हूँ कि देखिए जब भी phosphorus होता है, phosphorus जब भी रिएक्शन में प्रेजेंट है तो आप ये याद रखिएगा कि वो कहीं ना कहीं से ऑक्सीजन ज़रूर लेके जाएगा, क्योंकि phosphorus ऑक्सीजन का bond one of the strongest bond पाया जाता है। मतलब उसमें three D pi, three D pi और टू पी पाई बॉन्डिंग होती है, और three D pi two P pi bonding बहुत स्ट्रॉन्ग होती है due to inclined nature. Inclined nature की वजह से ये बॉन्डिंग बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। थ्री डी पाई जो होती है वो phosphorus में होते हैं, टू पी पाई जो होता है वो हमारा ऑक्सीजन का होता है ऑर्बिटल। तो इन दोनों की जो बॉन्डिंग होती है ये बहुत स्ट्रांग होती है, इसलिए आप ये याद रखिएगा कि अगर रिएक्शन में phosphorus है तो वो ऑक्सीजन ज़रूर लेके जाएगा कहीं ना कहीं से, और वही यहाँ पर हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी एच वी जेड रिएक्शन हमने पढ़ी, ये एक नेम रिएक्शन थी। आगे हम रिडक्शन की बात करेंगे कि हम कैसे carboxylic acid का रिडक्शन करा सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें यूज़ करेंगे। So thank you so much everyone. Please आप मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो। Thank you.